की राजधानी kabul में फंसे लोगों को लेकर भारतीय वायुसेना का C-17 Globemaster विमान दिल्ली के नजदीक गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पहुंच चुका है। इस विमान से 168 लोग सुरक्षित भारत पहुंचे हैं, जिनमें 107 भारतीय हैं। इसके अलावा 24 अफगान सिख भी हिंदुस्तान आ चुके हैं। वायुसेना के इस विमान के हिंडन एयरपोर्ट पहुंचने और विमान से आए लोगों से जुड़ी 5 तस्वीरें हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये पहली तस्वीर जरा आप देखिए, गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस की ये तस्वीर, और आप 5 तस्वीरों पर जरा नजर डालिए, क्योंकि इसी पल का इंतजार पिछले कई दिनों से लगातार था। जो भारतीय अफगानिस्तान में फंसे हुए थे, taliban के कब्जे से लगातार पूरे देश में, पूरे अफगानिस्तान में हाहाकार मचा हुआ है। और ऐसे में प्राथमिकता हर देश की यही है कि पहले अपने अपने नागरिकों को वो सुरक्षित अपने वतन बुला ले। और ऐसे में भारत सरकार की तरफ से भी कोशिशें लगातार जारी थी। ये 5 तस्वीर आप देखिए किस तरीके से kabul से वतन वापसी भारतीय नागरिकों की हो चुकी है। कुल 107 भारतीय नागरिक इस विमान में बताए जा रहे थे। इसके साथ ही अफगानी हिंदू और सिखों की भी वापसी हुई है, वतन वापसी हुई है। और इसके बाद बहुत से ऐसे लोग थे जिनसे हमने बातचीत करने की कोशिश की और उन सभी का दर्द आंखों के जरिए छलकता हुआ नजर आया।
भारतीय वायुसेना kabul से 168 लोगों को निकालकर भारत लेकर आई है। हिंडन एयरफोर्स स्टेशन पर अभी मौजूद है। देखिए एक बस यहाँ पर खड़ी है, कुछ लोग इस बस में बैठ चुके हैं और कुछ लोग उस तरफ आप देखिए यहाँ कतार में हैं जो यहाँ से अलग अलग अपनी जगहों पर जाएंगे। देखिए किस तरीके से यहाँ पर कतार यहाँ पर मौजूद है। लगातार यहाँ आप देखेंगे जो एयरफोर्स के लोग हैं वो यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। यहाँ देखिए ये भारत माता की जय के नारे यहाँ पर लग रहे हैं। मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूँगा। देखिए इनको यहाँ बस में बैठाया जा रहा है।
और गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस पे पहुंचे वायुसेना के इस C-17 Globemaster विमान से 24 अफगान सिख भी हिंदुस्तान पहुंचे हैं, जिन्होंने kabul से सुरक्षित आने के बाद भारत सरकार को धन्यवाद दिया।
अफगानिस्तान से जिन लोगों को सुरक्षित निकाला गया है उसमें अफगानिस्तान के दो सांसद भी हैं। आप देखेंगे नरेंद्र खालसा नज़र आ रहे हैं, आप तस्वीरों में देखिए जो भारत पहुंचे हैं। और यहाँ पर अनारकली जी हैं, देखिए ये हाथ जोड़ रही हैं, ये वहाँ के सांसद हैं। ये दो सांसद यहाँ पर पहुँचे हैं और इनके अलावा भारतीय हैं, 107 भारतीय हैं और इसके अलावा जो अफ़गानी मूल के सिख हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं। और देखिए जो ज़रूरी प्रक्रियाएं हैं वो पूरी की जा रही हैं। यहाँ आप देखेंगे कतार में ये जो लोग खड़े हैं इनको भी C-17 Globemaster में kabul से लाया गया है। अब इनको यहाँ से अपने अपने जगहों पर भेजने की जो प्रोसेस है उसको यहाँ पर पूरा किया जा रहा है। हम दिखा रहे हैं, खुश हैं, सुरक्षित हैं, राहत की सांस ले रहे हैं, क्योंकि जिस तरह के मंजर इन्होंने अफगानिस्तान में पिछले एक हफ्ते में देखे, जब से taliban ने कब्जा किया है, वहाँ हर कोई अपने भविष्य को लेकर चिंतित था, अनिश्चितता का माहौल था, डर था, ये तमाम ऐसी चीज़ें थीं जिससे ये लोग सोच रहे थे कि ये सुरक्षित रह पाएंगे या नहीं। लेकिन भारतीय वायुसेना के अभियान की वजह से ये लोग वहाँ से सुरक्षित निकले हैं।
और इस वक्त रवि सिंह दिल्ली से हमारे साथ मौजूद है लाइव, उनका रुख कर लेते हैं। रवि, देखिए भारत सरकार की कोशिशें लगातार रंग ला रही है, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि क्योंकि एक के बाद एक भारतीय नागरिकों के जत्थे वतन वापसी कर रहे हैं, दिल्ली पहुंच रहे हैं, भारत पहुंच रहे हैं, ऐसे में अभी भी क्या कोई भारतीय नागरिक अफगानिस्तान में है?
अभी भी है, अभी भी है जो, और यही कोशिश है कि जो भारत सरकार का जो अफगान सेल है और जो विदेश मंत्रालय है वो लगातार इस बात की कोशिश कर रहा है कि जो भी भारतीय अभी भी वहां पर अफगानिस्तान में, kabul में कहीं पर भी अगर फंसे हुए हैं और आना चाहते हैं तो कम से कम उनको सेफ तरीके से भारत लाया जाए। क्योंकि आज HindanAirport पर, एयरबेस पर जिस तरीके से C-17 globe master आया जिसमें 168 यानी 168 जो पैसेंजर थे, 107 भारतीय थे। खास तौर पर इसमें यह भी देखने वाली बात यह है कि दो नेपाली सिटीजन भी थे, 24 ऐसे थे जो अफगानी सिख कम्युनिटी से ताल्लुक रखते थे। एक छोटा सा बच्चा, एक सिख कम्युनिटी का एक छोटा सा बच्चा, नवजात शिशु, उसका कोई पासपोर्ट नहीं था, इंडियन पासपोर्ट। लेकिन खास परिस्थितियों में, क्योंकि भारत सरकार की, मोदी सरकार की यही कोशिश है कि न सिर्फ इंडियन बल्कि जो लोग कम से कम वहां से आना चाहते हैं, सिख कम्युनिटी भी, क्योंकि 24 लोग हैं, अफगान जो नेशनल हैं, दो सांसद हैं, दो खास करके वो भारत सरकार के लगातार तारीफ कर रहे थे, मोदी सरकार की तारीफ कर रहे थे कि वहां पर रहना अब बेहद मुश्किल हो गया है लोगों के लिए, क्योंकि सिख कम्युनिटी के लोग भी हैं लेकिन माइनॉरिटी में है, उनकी संख्या बेहद कम है। तो ऐसे में उनको इस बात को लेकर आशंका थी कि वहां पर वो शांति से रहना उनके लिए अब बेहद मुश्किल है। तो भारत उनको एक सेफ तरीके से देश नजर आ रहा है, तो भारत वो आए। इससे पहले भी अफगान नेशनल्स के लोग भी यहाँ पर कई बार हम लोगों ने तस्वीरें दिखाई News18 India के जरिए कि भारत में वो पूरी तरीके से सुरक्षित हैं। बार बार यही अपील कर रहे हैं कि वहां की जो स्थितियां हैं, परिस्थितियां हैं, उसमें सुधार आए जिससे कि वहां पर अमन और शांति हो। लेकिन आज जो लोग आए हैं 168 दिल्ली एयरपोर्ट पर भी आए हैं, एक विमान आया है तो भारत सरकार की यही कोशिश है कि जितने भी लोग हैं, अभी इस बात को लेकर गिनती नहीं है, अभी ये कंफर्मेशन नहीं है कि कितने लोग वहां पर हैं, लेकिन जितने भी लोग हैं वो लगातार कोशिश की जा रही है कि एक भी शख्स।
जी ठीक है, बिल्कुल। विदेश मंत्रालय लगातार अफगानिस्तान में मौजूद स्थितियों पर नजर बनाए हुए, आप भी बने रहिए रवि सिंह हमारे साथ, आपका रुख करते रहेंगे। लेकिन फिलहाल आपको बता दें, वायुसेना के इस विमान से एक महिला सांसद अनारकली सिख सांसद नरेंद्र सिंह खालसा भी kabul से भारत पहुंचे हैं। हिंदुस्तान पहुंचने के बाद नरेंद्र सिंह खालसा ने भारत सरकार को धन्यवाद दिया है। इस दौरान वो मीडिया से बातचीत करते हुए भावुक भी हो गए।
ये तो मुझे रोना आता है फिर।
सर आप जाएंगे अपने घर, आप चिंता मत करिए, आप जाएंगे, ऐसा ऐसा आप रोइए मत सर।
वापस हाँ,
सर आप रोइए मत, रोइए मत सर, को दुआ।
अफगानिस्तान के लिए कोई दुआ इस समय अगर आप कहना चाहें तो क्या कहेंगे अफगानिस्तान के लिए?
बस क्या करें, जो अफगानिस्तान में हमारे पीढ़ियों से रह रहे थे, इस तरह हालात जो एक हमने नहीं देखा, तो जो आप देख रहे हैं उधर सब कुछ हमारे सीरिया सब कुछ खत्म हुआ। 20 साल जो गवर्नमेंट बनी थी अता सब कुछ खत्म है उधर, अब जीरो है। मुश्किल तो सब अफगानिस्तान पब्लिक का है उधर, मगर हम सिख और हिंदू को ज़्यादा, क्योंकि taliban किसी को नहीं जानते। और वो ठीक है, और लोग बोल रहे हैं जो हम किसी से काम नहीं है, अपना काम करें, मगर फिर भी दहशत चली हुई है, परेशानी है, गवर्नमेंट नहीं है, कुछ नहीं है, हालात ख़राब है। हर एक MP, senator वगैरह, वज़ीर, मुइन सबके घरों में जाते हैं, तलाशी करते हैं, उनके गन्स ले जाते हैं, उनकी गाड़ियाँ ले जाते हैं, उनको परेशान करते हैं, रोज़ 2-2 4-4 बार आते हैं। सब लोग परेशान हैं, आम लोग तो बिल्कुल ज़्यादा परेशान हैं, कोई भी खुश नहीं। आप शायद देखोगे kabul airport में हर एक गेट पे 5000 बंदा, 4000 बंदा खड़ा है।
तो आपने सुना कि हर किसी के लिए अफगानिस्तान में मुश्किल हालात बने हुए हैं, लेकिन भारत सरकार की कोशिश है कि हर संभव मदद वहां तक पहुंचाई जाए। रवि सिंह लगातार हमारे साथ मौजूद हैं। रवि, देखिए, हालांकि ये तस्वीर राहत देने वाली जरूर है क्योंकि बहुत से ऐसे लोग वापस आ चुके हैं, लेकिन अब भारत सरकार से उम्मीदें ज्यादा बढ़ जाती है क्योंकि अगर ये तीन बड़े बड़े जत्थे भारत वापस लौट रहे हैं तो ऐसे में वो लोग भी उम्मीद लगाए बैठे होंगे भारत सरकार से कि भारतीय नागरिकों के साथ साथ अफगानिस्तान की आम जनता की आवाज भी भारत सरकार सुने।
देखिए, भारत सरकार तो बहुत पहले से ही अफगानिस्तान की हेल्प करता रहा है, सहायता करता रहा है और अफगान और भारत काफी करीब रहे हैं कई मायनों में। वहां पे इन्वेस्टमेंट भी भारत सरकार ने तमाम चीजों को लेकर किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार लाने को लेकर भारत सरकार ने इन्वेस्टमेंट किया है। वहां की स्थितियां और परिस्थितियां बदलने के लिए भारत सरकार ने काफी समय से कोशिश की है और तमाम जो अफगान नेशनल्स हैं वहां पे अफगानिस्तानी हैं और उन सबको यही पता है कि और भारत से काफी उम्मीदें हैं। यही वजह है, सिर्फ आज की ही बात नहीं है, जो C-17 globe master आया वहां पर जो 168 जो पैसेंजर आए, सिर्फ वही उम्मीद बांध कर नहीं बैठे। इससे पहले भी जो विमान आए थे उसमें भी अफगान नेशनल्स के वहां के पॉलिटिशियंस थे, राजनेता थे, वहाँ यहाँ उनको वहां पर सुरक्षित वो महसूस नहीं कर रहे थे। यही वजह है कि वो भारत आए, यहाँ पर वो अभी फिलहाल सुरक्षित हैं। वो बार बार भारत सरकार की, मोदी सरकार की तारीफ कर रहे हैं और यही अपील कर रहे हैं कि जो लोग भी वहां पर फंसे हुए हैं, यहाँ पर आना चाहते हैं, जो शरणार्थी के रूप में आना चाहते हैं, कम से कम इस समय उनकी जान बचाना बेहद जरूरी।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हर कोई अफगानिस्तान को छोड़ दूसरे देश में शरण लेना चाहता है और यही वजह है कि पूरी दुनिया अफगानिस्तान की मौजूदा स्थिति पर नजर बनाए हुए है। रवि, आप बने रहिए हमारे साथ, लेकिन अपने दर्शकों को अब हिंडन एयरबेस की दो तस्वीरें जरा दिखा देते हैं। पहली तस्वीर में आप देखिएगा हिंडन एयरबेस पे वायुसेना की विमान के पहुंचने की ये तस्वीर जो सामने आ रही है, वहां पर किस तरीके की खुशी की लहर दौड़ उठी है, किस तरीके का खुशी का माहौल है, क्योंकि ये सभी लोग इसी पल का इंतजार कर रहे थे कि कब वो अपने वतन वापस लौटेंगे। और दूसरी तस्वीर में विमान से उतरे उन अफगानी लोगों और उनके बच्चों की तस्वीर आप देख रहे हैं जिन्होंने हिंदुस्तान की धरती पर कदम रखने के साथ ही राहत की सांस ली है।